प्रिय विद्यार्थियों, आपका स्वागत है आज के इस न्यू सेशन पर। आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं प्री बोर्ड का आपका 2021 का आपका सब्जेक्ट रहने वाला है साइंस और आपका class 10th रहेगा, ठीक है। तो इस वीडियो में हम प्री बोर्ड की आज बात करेंगे साइंस सब्जेक्ट की। एक ही वीडियो में 24 प्रश्नों का उत्तर आपको देने वाले हैं, तो आपको वीडियो पर लास्ट तक बने रहना है, क्योंकि हम सभी 24 क्वेश्चन का आपको सोल्यूशन प्रोवाइड कराएंगे। क्योंकि बच्चों का बहुत सारा कमेंट आ रहा था कि सर इसका आंसर जो है प्रोवाइड करा दीजिए, क्योंकि ऑलरेडी मैं जो है ऑब्जेक्टिव्स के क्वेश्चन बना दिया था। अब बच्चों का जो है सवाल जायज था कि सर इसके सोल्यूशन भी आगे जो है छह से लेकर आपके 24 तक के क्वेश्चन के सोल्यूशन दे दीजिए। तो इस वीडियो आपके लिए मैं लेकर आया हूं सभी क्वेश्चन के आंसर। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, ठीक है, और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, ठीक है। यहाँ पे देखिए आपका लिखा है सौ में से सौ लाओ। तो जी हाँ दोस्तों, इस सारे क्वेश्चन को सोल्यूशन करने के बाद आप जो है हंड्रेड में से हंड्रेड मार्क्स लेके आ पाएंगे। और आपको बता दें कि आप यदि ऐसे ही लिखते हैं तो निश्चित ही आप सौ में से सौ नंबर प्राप्त करेंगे और बोर्ड पेपर्स में आपको ऐसे ही लिखना है, ठीक है। तो चलिए सोल्यूशन को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए पहला क्वेश्चन आपका यहाँ पे है। तो पहला क्वेश्चन आप जैसे देख रहे हैं कि आपका क्या लिखा है, तो आपका यहाँ पे क्वेश्चन क्या दिया गया था उसमें पीएच स्केल की परास क्या होती है। तो आप जानते हैं आपकी पीएच स्केल की परास कितनी होती है, जीरो से लेकर फोर्टीन के बीच होती है। यदि जीरो से सेवन होता है तो आपका एसिड होता है, अम्लीय होता है, और सात से ऊपर जाने पर आपका क्या होता है, आपका होता है बेस होता है, यानी क्षार होता है, ठीक है। और यदि आपका सेवन पे रहता है तो वो कहलाता है उदासीन कहलाता है, ठीक है। और यहाँ पे देखिए सेकंड आपका क्वेश्चन ये था कि कार्बन की संयोजकता कितनी है। तो आप जानते हैं कार्बन की संयोजकता कितनी हमारी है, चार है, ठीक है। और इसके बाद आपको क्वेश्चन दिया गया है कि मेंडलीफ के आवर्त नियम के अनुसार तत्वों को आवर्त तालिका में कैसे व्यवस्थित किया गया है, तो उन्हें जो है बढ़ते परमाणु द्रव्यमान के आधार पर व्यवस्थित किया गया है। इसके बाद आपका क्वेश्चन चौथा था कि एक अश्व शक्ति में कितने वाट होते हैं, तो सात सौ छियालीस वाट होते हैं, ठीक है। इसके बाद आपका क्वेश्चन ये दिया गया था कि चुंबकीय क्षेत्र रेखा होती है तो कैसा होती है, तो ये बंद वक्र बनाती है, ठीक है। इसके बाद चलिए क्वेश्चन नंबर सेकंड पे चलते हैं। तो यहाँ पे आपका क्वेश्चन नंबर सेकंड है, देख लीजिए यहाँ पे लिखा हुआ है आपका क्वेश्चन उसमें दिया गया है कि सिरके में डैश डैश अम्ल पाया जाता है। तो आप जानते हैं उसमें आपका एसिटिक अम्ल पाया जाता है, उसका रासायनिक सूत्र आपका ये होता है, ठीक है, केमिकल रिएक्शन, ठीक है। इसके बाद देखिए सेकंड क्वेश्चन आपको उसमें दिया गया था गोली दर्पण की फोकस दूरी उसकी वक्रता त्रिज्या की डैश डैश होती है। तो आप जानते हैं कितनी होती है, उसकी आधी आधी होती है, ठीक है, क्योंकि सूत्र आपका होता है F equal to R upon two होता है, ठीक है, तो इसलिए क्या होता है, इसकी आधी होती है। थर्ड क्वेश्चन आपका यहाँ पे दिया गया है कि आपका जो है एक आदर्श आमीटर का प्रतिरोध कितना होता है, तो एक आदर्श आमीटर का प्रतिरोध शून्य होता है। चौथा क्वेश्चन आपका दिया गया है विद्युत धारा को यांत्रिक ऊर्जा में बदलने के लिए कौन सा यंत्र का कार्य करता है, तो ये इसका आंसर हो जाएगा हमारा विद्युत मोटर हो जाएगा, ठीक है। पांचवें क्वेश्चन में आपका दिया गया है कि ओजोन परत को हानि पहुंचाने वाला रसायन कौन सा है, तो आप जानते हैं क्लोरोफ्लोरोकार्बन है, ठीक है, जो कहां से निकलता है, प्रशीतक वाले आपके यंत्रों से निकलता है, जैसे रेफ्रिजरेटर से निकलता है, ठीक है, फ्रिज से निकलता है। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड पर। तो यहाँ पे देखिए आपका क्वेश्चन नंबर थर्ड दिया गया है, तो आपका इसका पहले का आंसर क्या हो जाएगा, आपका क्वेश्चन उसमें दिया गया है कि रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेने वाले पदार्थ क्या कहलाते हैं, तो वो कहलाते हैं अभिकारक कहलाते हैं, ठीक है। इसके बाद सेकंड देखिए आपका उसमें दिया गया है चींटी के डंक में कौन सा अम्ल पाया जाता है, तो आप चाहें तो या तो फार्मिक अम्ल लिख नॉर्मली हम क्या बोलते हैं, फार्मिक अम्ल बोलते हैं, C H C double O H, ठीक है, ये आपका सूत्र होता है। और इसको जो है आई यूपीएससी नामकरण में क्या बोलते हैं, मेथेनोइक अम्ल बोलते हैं। तो आप दोनों में से कोई भी एक लिख सकते हैं, आपका गलत बिल्कुल नहीं होगा, ये हंड्रेड परसेंट मैं आपको श्योर कर देता हूं, ठीक है। इसके बाद चौथा क्वेश्चन आपका दिया है कि अनुवांशिकी के जनक किन्हें कहा जाता है, तो ग्रेगोर जॉन मेंडल को क्या कहा जाता है, अनुवांशिकी के जनक कहा जाता है, ठीक है। इसके बाद आपका क्वेश्चन दिया गया है समतल दर्पण की फोकस दूरी कितनी होती है, तो समतल दर्पण की फोकस दूरी आपकी अनंत होती है, ठीक है। पांचवें क्वेश्चन पे देखिए यहाँ पे क्वेश्चन दिया गया है कि पौधे अपना भोजन किस प्रक्रिया के द्वारा बनाते हैं, तो आप जानते हैं प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया के द्वारा भोजन बनाते हैं, ठीक है। अब चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर पर। आई होप ये आपको सेशन बहुत अच्छा लग रहा होगा। आपको यदि वीडियो पसंद आ रहा है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और वीडियो को दिल से लाइक करिए, ठीक है। यहाँ पे पहला क्वेश्चन देखिए आपका, यहाँ पे सही जोड़ी दिया गया है, तो इसमें आपका पित्त रस हो जाएगा। इसका नॉर्मली हमने उसके सामने आंसर लिख दिया है, तो आपको जो है कॉपी में ऐसे ही आपके जो प्री बोर्ड से आपको मिली होगी पेपर्स के लिए, तो आपको जो है ऐसे ही लिख देना है, ठीक है। ट्रिप्सिन का आपका हो जाएगा प्रोटीन, यकृत हो जाएगा यूरिया का निर्माण, और स्वपोषी पौधे करते हैं, ठीक है। और विषमपोषी यानी कि दूसरों पर निर्भरता कौन करते हैं, जैसे हिरण करती है, ठीक है। पौधे जो है अपना स्वयं भोजन बनाते हैं। अब चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव पर। तो यहाँ पे देखिए आपका क्वेश्चन नंबर फाइव का आंसर दिया गया है, धावन सोडा के आपके दो उपयोग लिखना है, तो अपमार्जक के रूप में कांच, कास्टिक सोडा, साबुन, बोरेक्स आदि के निर्माण में, ठीक है। अब क्वेश्चन नंबर सिक्स पर चलते हैं। तो ये रहा साथियों आपका क्वेश्चन नंबर सिक्स के अथवा का आपका आंसर है, समजातीय श्रेणी क्या है, उदाहरण के साथ समझाइए, ठीक है। तो आप जो है यहां से लेकर आपको यहां तक इसका आंसर लिख लेना है, ठीक है। प्यारे बच्चों ये रहा क्वेश्चन नंबर सेवन का आपका आंसर जो है, कार्बन के दो गुणधर्म कौन कौन से हैं जिनके कारण हमारे चारों ओर कार्बन यौगिकों की विशाल संख्या दिखाई देती है। तो आपको ये आंसर लिख देना है, यहां से लेकर आपको यहां तक लिखना है। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर आठ के आंसर पर। तो यहाँ आपका दिया गया है न्यूलैंड के अष्टक सिद्धांत की आपको क्या सीमाएं हैं, इसको लिखना है। तो आपको यहाँ से लेकर आपको यहाँ तक लिख देना है, ठीक है। तो ठीक है, तो दोस्तों आई होप आपको ये वीडियो बहुत पसंद आ रहा होगा। यदि आपको वीडियो पसंद आ रहा है वीडियो को लाइक करो यार, और इसके साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर दो, ठीक है, और बेल आइकन को प्रेस कर लो जिससे आगे भी आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। चलते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन पर। तो यहाँ पर आपका दिया गया है अमीबा में द्विखंडन की विधि द्वारा प्रजनन की प्रक्रिया को सचित्र वर्णन करना है आपको। तो ये रहा इसका आंसर, आपको यहां से लेकर यहां तक आपको लिखना है, ठीक है। ये चित्र आपको बना देने हैं, ठीक है। तो आई होप को ये वीडियो दिख रहा होगा यहाँ पे। अब चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर टेन पर, आपका समय ज्यादा नहीं लेते हैं। तो दसवें क्वेश्चन आपका क्वेश्चन दिया गया है गुणसूत्र क्या है और क्या करना है, इसकी परिभाषा लिखना है आपको, ठीक है। तो यहां से लेकर आपको यहां तक आपको परिभाषा लिखनी है और इसके क्या लिखना है, दो कार्य लिखने हैं, ठीक है। तो यदि आप चित्र बनाना चाहे तो चित्र बना सकते हैं, यदि नहीं बनाना है तो आप न बनाएंगे तो भी चल जाएगा, ठीक है, क्योंकि इसकी परिभाषा पूछा गया है, यहां से यहां तक आपको लिखना ही है और इसके बाद आपको कार्य लिखना है, ठीक है।
तो आपको यहाँ से स्टार्ट करना है आंसर को और यहाँ तक आपको लिख देना है, ठीक है। आप चाहें तो यहाँ छोटा भी लिख सकते हैं, यहाँ तक भी आप आंसर लिख सकते हैं। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर हमारा अगला है। प्रश्न क्रमांक 12 में आपका दिया गया है फ्यूज तार किसे कहते हैं, तो इसका आंसर आपको जो है स्क्रीन पर दिख रहा होगा, आपको इसको पूरा लिख लेना है, ठीक है। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 13 पर। तो यहाँ पे क्वेश्चन दिया गया है दो चुंबकीय क्षेत्र रेखा एक दूसरे को कभी नहीं काटते हैं क्यों, ठीक है। तो इसका भी आंसर आपको स्क्रीन पर दिखेगा, ठीक है। अब चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर हमारे चौदहवें पे। तो यहाँ पे आपको क्वेश्चन दिया गया है, देखिए आपके अनुसार उत्कृष्ट गैसों का अलग समूह में क्यों रखा गया है, तो इसका आंसर आपको लिखना है। तो यहां से लेकर आपका आंसर बहुत छोटा है आंसर इसका, तो आपको यहां से लेकर आपको यहां तक लिख देना है, ठीक है। I hope ये वीडियो आपको सब कुछ दिख रहा होगा, क्लियर दिख रहा होगा, समझ में आ रहा होगा। ये रहा दोस्तों क्वेश्चन नंबर 15। देखिए इसमें आक्सी और अनाक्सी श्वसन में आपको अंतर लिखना है, तो आप जितना चाहिए अधिकतम जो है 3 से 4 तक लिख लीजिएगा, ठीक है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। ये रहा क्वेश्चन नंबर 16। आपको देख क्वेश्चन क्या दिया गया है, यहाँ पे दिया गया है कि किसी चालक का विद्युत प्रतिरोध किन किन कारकों पर निर्भर करता है, तो आपको जो है इसको सिंपल सा आंसर लिख देना है। जब तक मैं हूं तब तक आप तक कोई दिक्कत नहीं होगा, आपको एक ही जगह सारे वीडियो के जो है सोल्यूशन उपलब्ध कराए जाएंगे, इसलिए हमारे वीडियो को क्या लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ठीक है। चलिए यहाँ पे देख लीजिए आप जो है चालक की लंबाई पर निर्भर करता है, चालक के अनुप्रस्थ काट पर निर्भर करता है। इसके अलावा आपका हो जाएगा, यहाँ पे देखिए थोड़ा सा और है आपका, इसको भी लिखना है, चालक के ताप पर निर्भर करता है और चालक के पदार्थ की प्रकृति पर। तो आपको 4 पॉइंट लिख देने हैं और इतने में आपके एक भी नंबर बाहर नहीं जाएंगे और कट नहीं सकते हैं आपके, चाहे बोर्ड एग्जाम्स हो या आपके प्री बोर्ड के एग्जाम्स हो। चलते हैं क्वेश्चन नंबर हमारा कौन सा आ जाएगा, अब आएगा हमारा 17 नंबर। तो इस क्वेश्चन में आपको पूछा गया है फ्लेमिंग के आपको बाएं हाथ का नियम लिखना है। तो यदि ये आपका प्रश्न क्रमांक 17 के अथवा का आंसर है, ठीक है। यदि आप उसका सत्रहवें का पहले का आंसर चाहते हैं तो वो आपका लिखा है विद्युत मोटर के आपको क्या करना है, आपको नामांकित चित्र बनाना है। तो आप चाहें तो यदि आपके में बुक में हो तो आप उसको लिख सकते हैं, ठीक है। अब चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर 18 पर। तो आपको इस क्वेश्चन में आपको पूछा गया है कि श्वसन को ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया क्यों कहते हैं, तो आपको इसका आंसर स्क्रीन पर दिख जाएगा। इसके साथ ही आपको क्वेश्चन नंबर आपका 19 का खाद्य जाल और खाद्य श्रृंखला में आपको अंतर लिखना है, 3 लिखने हैं, तो ये भी इसका आंसर आपको स्क्रीन पर दिख जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 20 पर देखिए, यहाँ पे आपको परावर्तन का आपका क्या है नियम पूछा गया है, यानी कि आपका परिभाषा लिखना है और साथ ही इसके आपके नियम लिखने हैं, ठीक है। दो नियम आपके होते हैं, आपतन कोण का मान सदैव परावर्तन कोण के बराबर होता है, आपतित किरण आपतन बिंदु पर अविलंब तथा परावर्तन किरण के सीधे एक ही तल पर होते हैं। तो आप देखिए इसका आंसर कर लीजिए, ठीक है। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर हमारा 21 पर चलते हैं। तो दोस्तों ये रहा आपका इक्कीसवां का अथवा क्वेश्चन, सूर्योदय के समय सूर्य रक्ताभ क्यों प्रतीत होता है, ठीक है। तो आपको जो है लाल क्यों दिखाई देता है, यानी कि सूर्योदय और सूर्यास्त के समय आपका जो है जो सूर्य है वो लाल क्यों दिखाई देता है, तो आपको ये आंसर लिख देना है, ठीक है। आपको यहां से लेकर आपको यहां तक आंसर लिख देना है, ठीक है।
तो क्वेश्चन नंबर 22 पर आपको बहुत ही सिंपल क्वेश्चन दिया गया जो हमेशा आपके बोर्ड पेपर्स में आता है, तो आपको इसे अच्छे से याद कर लेना है। देखिए धातु और अधातु में आपको भौतिक गुणों में तुलना करना है, ठीक है। तो आप इसका अधिकतम 4 से 5 लिख सकते हैं, ठीक है, और आपको बहुत अच्छे से मालूम भी होगा। तो देखिए हमारा जो है 22 क्वेश्चन हो चुके हैं, 2 क्वेश्चन और बचे हुए हैं। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 23 पर। प्रश्न क्रमांक 23 में आपका क्वेश्चन है स्वपरागण और पर परागण में आपको अंतर लिखना है, तो ये आपको आंसर लिख देना है पूरा, इसको लिख लीजिए। 5 क्वेश्चन, इसमें 5 पॉइंट दिए गए हैं। अब चलिए प्रश्न क्रमांक 24 पर देखते हैं, आपका लास्ट क्वेश्चन है। यहाँ पे क्वेश्चन दिया गया है मेंडल ने अपने प्रयोग के लिए मटर के पौधों को क्यों चुना, इसके आपके कोई 5 कारण लिखने हैं, तो आप इसको लिख दीजिए, यहाँ से लेकर यहाँ तक आंसर है। तो देखिए बहुत ही बेहतरीन तरीके से हमने जो है आपका ये सेशन समाप्त कर दिया है और सारे के सारे क्वेश्चन आपको यहाँ पे सोल्यूशन दे दिए हैं। तो आपसे हम वादा किए थे आपके सारे क्वेश्चन के जो है सोल्यूशन देंगे, तभी आपसे बोलेंगे कि हमारे वीडियो को लाइक करो और चैनल को क्या करो, सब्सक्राइब कर दो। तो चलिए दोस्तों आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दो और लाइक कर दो, ठीक है, और दुआ में याद रखना। मिलते हैं अगली वीडियो पर। जय हिंद, जय भारत।